फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज आपके लिए लेकर आए हैं मटर आलू की सब्ज़ी। मटर आलू की सब्ज़ी आपने बहुत ही खाई होगी, पर हम उसके साथ कुछ स्पेशल सब्ज़ी लाए हैं, वो है ग्रेवी वाली मटर आलू की सब्ज़ी। तो चलिए करते हैं मटर आलू की ग्रेवी वाली सब्ज़ी की तैयारी। तो हमने लिए थे आलू आलू चार आलू मैंने ले लिए, उसको मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। आलू धुलकर हमें थोड़ा सा पोंछ कर इसे मतलब सुखा लेना है। तो मैंने कॉटन के कपड़े से आलू सुखा लिए हैं। तो आलू मैंने कॉटन के कपड़े से पोंछ कर इनको ऑयल में डाल दिया है। और इन्हें हम जब तक भूनेंगे, आलू को मतलब तलेंगे, जब तक ये हल्के ब्राउन ना हो जाए और अंदर तक पक ना जाए। तो आलू हम भून रहे हैं, इसको तल रहे हैं तेल में। तो आलू हो चुके हैं थोड़े थोड़े हल्के हल्के से ब्राउन होने लगे हैं। तो देखिए हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा सा उसमें गुलाबी गुलाबी आने लगा है ब्राउन से। और आलू देखो ब्राउन हो चुके हैं तो हम इनको प्लेट में निकाल लेंगे। तो मैंने इसमें निकाली है जाली में, इसको निकाल के इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है ना वो भी टपक जाएगा, थोड़ा सा निकल जाएगा, तो आलू बिल्कुल ठीक हो जाएँगे। तो मैंने प्याज ली है, चार मैंने बड़ी प्याज ली थी और मैंने लहसुन लिया है, मैंने पाँच छः कली और मैंने दो टमाटर कट किए हैं बड़े वाले। तो मैंने टमाटर इसको कट कर लिया इसे लंबे लंबा शेप में और मैंने लिया दही आधा कटोरी, दही थोड़ा सा फेंटना है इसे बाद में, और मैंने चार हरी मिर्च ली हैं। तो कढ़ाई में मैंने ऑयल गरम करके रख दिया था दो चम्मच, तो मैंने उसमें जो कटा हुआ है ना प्याज वो इसमें डाल देते हैं। और प्याज डालने के बाद इसे हमें थोड़ा हल्का भूनना है, थोड़ा हल्का सा ब्राउन हो जाए तो उसके बाद हम इसमें लहसुन डाल देंगे। लहसुन मैंने बगैर ही कट किए इसमें डाल दिया क्योंकि मुझे ग्राइंड भी करना है ना, इसलिए। और उसमें जो हरी मिर्च मैंने चार काटी वो भी मैंने इसमें डाल दी। तो चार जो चीज़ें मैंने थी हरी मिर्च लहसुन वगैरह सभी ब्राउन हो चुके हैं। तो इसमें मैंने जो टमाटर कट किए थे तो वो इसमें डालकर इसे अच्छी तरीके से हमें भूनना है। और मैंने आधा चम्मच नमक डाल दिया इसमें। और नमक डालने वाले से देखिए टमाटर हमें थोड़े से गलाने हैं हल्की, क्योंकि इसकी ग्रेवी बनाकर तैयार जो करनी है हमें। तो टमाटर है ना गल चुके हैं और इसको हम बस प्लेट में हम निकाल लेते हैं। तो टमाटर मैंने गर्म थे वो ठंडे होने के लिए रख दिए हैं। तो मैंने जो दही लिया था आधा कटोरी, उसको अच्छी तरीके से चम्मच से फेंट लेते हैं। और इसमें डाला है मैंने डेढ़ चम्मच लाल जो मिर्च आते हैं मिर्च का पाउडर वो मैंने इसमें डाला है। और दो चम्मच धनिया पाउडर लिया है मैंने, दो चम्मच। तो इसी चम्मच से हम डालेंगे, डेढ़ चम्मच मैंने मिर्च ली है और दो चम्मच धनिया पाउडर। और इसमें डालेंगे हम एक चम्मच थोड़ा सा कम, एक तिहाई हल्दी। तो हल्दी और पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्च सभी को इस पेस्ट को बना लेते हैं। दही वाला पेस्ट हम तैयार करके रख देते हैं।
तो दही वाला पेस्ट हम बनाकर तैयार करके अलग साइड में रख देंगे। तब तक हमारा जो ठंडा हो रहा है कढ़ाई में टमाटर वाला तो उसको हम ठंडा होने देते हैं। फिर लगा लेते हैं तब तक आटा। तो आटा भी लगाना क्योंकि पराठे में तिकोने पराठे इसके साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। जो आलू मटर की सब्ज़ी है ना ग्रेवी वाली, उसके साथ तिकोने पराठे हम बनाएँगे ना तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। इसलिए हमें आटा भी लगाना है तो मैंने आटा लगाकर रेडी कर लिया है। और आटा मैंने लगभग 500 ग्राम लिया था। तो 500 ग्राम मैंने आटा लगाकर और उसमें चुटकी भर नमक डालकर उसको रख दिया है। तब तक आटा ठीक होगा, तब तक हम सब्ज़ी को तैयार करते हैं। तो ग्रेवी मैंने देखिए ग्राउंड में पीस ली है। ग्रेवी देखो कितना अच्छा कलर आया इसका। बहुत ही बारीक पिस गई है, इस तरीके से तैयार हो चुकी है ग्रेवी। तो इसको हम कटोरी में निकालेंगे। तो देखिए कढ़ाई मैंने रख दी है। कढ़ाई में मैंने हींग डाली है, दो तेज़पात के पत्ते डाले और मैंने दो चम्मच इसमें ऑयल डाला है। उसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच जीरा। तो एक चम्मच ये कढ़ाई मैंने उसी कढ़ाई में बना रहे हैं क्योंकि उसमें ग्रेवी तो बनानी है हमको तो इसलिए मैंने कढ़ाई को साफ़ नहीं किया, उसी में बना ली। इसमें हमने टमाटर वगैरह भूने थे तो उसी कढ़ाई में हम ग्रेवी को बनाएँगे। तो देखिए इसको मैंने डाल दिया ग्रेवी को, इसको अच्छी तरीके से में भूनना है इसको, जब तक इसमें जो सारा ऑयल है ना बाहर निकल कर ना आ जाए, तब तक इसे हमें भूनना ही है हल्की हल्की आँच पर, मीडियम आँच पर इसके भूनना है। तो जो दही वाला पेस्ट हमने लिया था, अब इसको मसाला भुन चुका है तो अब गैस मैंने बंद कर दी थी। तो क्योंकि गरम पे अगर हम दही वाला पेस्ट डालें तो वो पेस्ट है ना फट जाएगा, दही फट जाता है गरम में जाके। तो मैंने गैस को बंद कर दिया था और उसमें डालकर अच्छी तरह चला लिया मैंने। अब चलाने के बाद मैंने गैस को चालू कर दिया है और हमने मसाले को अच्छी तरीके से भून लिया है। तो मसाला भून कर रेडी हो गया है तो हमने डाली है इसमें मटर। जो मटर मैंने आधा कटोरी इसमें ली थी। तो मटर डालकर हम इसे अच्छी तरीके से थोड़ा सा पकाएँगे, जैसे मटर है ना पक जाए। तो मैंने कढ़ाई को ढक दिया है और कढ़ाई लोहे की कढ़ाई में हम बनाते हैं सब्ज़ी तो और ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। आप अल्मोनियम की कढ़ाई बना सकते हैं, स्टील की कढ़ाई कोई सी कढ़ाई बना सकते हैं, लेकिन लोहे की कढ़ाई में बनाओ तो और भी ज़्यादा स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है। तो सब्ज़ी हमें ऐसी ही लगातार चलानी है। तो मसाला पककर बिल्कुल रेडी हो चुका है तो बस थोड़ा ही दो मिनट उसे और चलाना है हमें। तो अब इसमें डालेंगे हम पानी, क्योंकि पानी डालेंगे ग्रेवी जितनी आपको पतली गाढ़ी करनी है आप उतना ही पानी डाल सकते हैं। तो हमने इसमें एक कटोरी जो मैंने दही लिया था उसी कटोरी मैंने एक कटोरी पानी डाल दिया इसमें। तो ग्रेवी को हमें इतना एक कटोरी पानी डालकर रख दिया और इसे पाँच मिनट के लिए हम पकाएँगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, देखिए सब्ज़ी कितनी अच्छी उबल रही है।
ग्रेवी है बहुत अच्छी तरीके से बनकर पक कर तैयार हुई है, इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो देखिए ग्रेवी इसका ऑयल निकल गया जितना था सब बाहर निकल आया है और सब्ज़ी लाल लाल सी ग्रेवी बनकर तैयार हो गई है। तो इसमें डालेंगे जो मैंने आलू इनको फ्राई करके रखा था ना, वो आलू इसमें तले हुए आलू हम डाल देंगे। सब्ज़ी लग रही है बिल्कुल, आलू तो लग नहीं रहे, देखने में लग रही है शाही पनीर की सब्ज़ी बन रही हो। तो पाँच मिनट के लिए मैंने इसे फिर ढककर रख रख दिया था, जब मैंने इसमें आलू डाले थे। तो सब्ज़ी ये बनकर बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गई है तो इसे चला भी लेते हैं। तो देखिए सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है देखने में। मटर आलू की ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। तो बस इसमें रह गए हैं कुछ दो चीज़ें और इसमें ऐड करेंगे, और वो हैं हरा धनिया और गरम मसाला। तो हरा धनिया और गरम मसाला इसमें डालेंगे तो सब्ज़ी का स्वाद है ना और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो मैंने आधा चम्मच है ना गरम मसाला ले लिया है, वो भी घर का बना हुआ गरम मसाला। तो और इसमें रह गए हरे धनिया, वो भी इसमें ऐड कर देते हैं। तो सब्ज़ी में ना खुशबू आ रही इतनी तेज़, जब जैसे मैंने गरम मसाला इसमें डाल दिया तो सब्ज़ी की खुशबू दो गुना ज़्यादा तेज़ हो गई थी। तो देखिए सब्ज़ी बन गई है तो इसको हम रख देते हैं और तब तक लगा लगा लिया था मैंने जो आटा पहले तो हम उसके पराठे बनाकर तैयार करते हैं। तो इस तरीके से मैंने इसे पूरी बेल ली है, पराठे मतलब पूरी बेल ली है। इसमें हम और थोड़ा सा घी लगाएँगे। घी मैंने इस तरीके से खूब आराम से लगा लिया इस पर सही से, और इस पर मैंने थोड़ा सा इस तरीके से हम इसमें मैदा डालेंगे। आटा, मैदा जो कुछ आपने रखा है उसे इसे डालकर फिर दूसरा पट इसे इस तरीके से फोल्ड कर देते हैं। इस पर फिर हम इसमें आटा या मैदा जो कुछ आपने रखा है उसमें डालकर अच्छे तरीके से लगा देते हैं और इस तरीके से हमें मोड़ना है। तो देखिए पराठा तिकोना वाला बनकर तैयार हो गया है। तो हम बेलन को इस तरीके से घुमा घुमा कर इसे बेलेंगे। तो हमने इस तरीके से तिकोना पराठा थोड़ा सा हल्का घुमा के इसे इस तरीके से हम बेलते हैं। थोड़ा सा इधर से बेलन मारेंगे, थोड़ा इधर साइड से मारेंगे बेलन, तो इस तरीके से पराठा बनकर तैयार हो गया है। तो मैंने तवा गरम कर लिया है गैस पर, तो तवा बिल्कुल सही गर्म हो चुका है तो इसमें हम पराठा डाल देंगे। तो पराठा है ना सिकने देंगे। तो हम दो पराठे लगभग तैयार करेंगे बनाकर। तो पहले हम पराठा मैंने पलट दिया इसको। पराठा जब बिल्कुल सिक जाएगा और फूलने लगेगा तभी इस पर हम जो घी रखा है वो इस पर लगाएँगे। तो ऐसे पराठा मैंने नीचे और ऊपर दोनों तरफ़ मैंने सेक लिया है, जैसे रोटी को सेकते हैं उसी तरीके से हमने पराठा भी सेका है। तो पराठा बिल्कुल सही बन गया है, सिक गया है। तो अब उस पर लगाएँगे थोड़ा थोड़ा सा घी, बिल्कुल थोड़ा ही घी हमें इस पर लगाना है। और देखिए हम इसको घी लगा रहे हैं ना, तो इस तरीके से हम पलट दिया और फिर उसमें दूसरे वाले जो है ना साइड में उस उस पर भी घी लगाएँगे। और घी लगाने के बाद से थोड़ा हल्का दबा दबा कर हमें सेकना है। तो देखिए पराठा कितना अच्छा है और उसका कलर और इसके जो परत मैंने लगाए थे ना, चारों परत है ना, इसके अलग अलग हो जा रहे हैं। जो मैंने जितने इसमें पट लगाए थे ना पराठे की, वो सारी ही अलग हो गई हैं। तो आप इस तरीके से अपने घर पर पराठा बनाइए, तिकोना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। हम इसे साइड से, पूरा साइड से आपको घुमा के दिखा रहे हैं। तो पराठे जब खाते हैं सब्ज़ी के साथ, ग्रेवी वाली सब्ज़ी, मटर आलू के साथ खाइए, किसी सब्ज़ी और के साथ भी खाइए, तब भी पराठे बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो देखिए पराठा बन के तैयार हो चुका है, क्रिस्पी पराठा, तीन तीन कोन वाला पराठा बन चुका है। और सब्ज़ी मैंने गर्मा गर्म है ना परोस ली है प्लेट में, उसमें थोड़ा सा डाला है मैंने देसी घी। तो देखिए सब्ज़ी और और पराठा सभी बनकर तैयार तो मैंने थाली लगा दी गर्मा गर्म आप सभी के लिए। तो देखिए सब्ज़ी है, ग्रेवी कितनी अच्छी लग रही है इसकी मटर वाली ग्रेवी। और जिसमें मैंने हरी हरी मिर्च जो भून कर रख दी है, वो सब्ज़ी के साथ में खाइए, पराठे के साथ में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और ग्रेवी वाली सब्ज़ी बहुत अच्छी बनी। आप अपने घर पर किस तरीके से सब्ज़ी बनाते हैं वो भी आप हमें कमेंट करके बता, बताना ज़रूर। और प्याज मैंने काटी है, गोल वाली प्याज, लच्छे वाली प्याज काटो तो और भी ज़्यादा स्वाद आ जाता है इसमें। तो लच्छे वाली प्याज मैंने इसमें कट कर दी है और पराठा मैंने बनाए हैं तिकोने वाले पराठे, तो मैंने थाली बनाकर रेडी करी है। तो, तो देखिए हम आपको पराठे भी दिखाते हैं उठाकर। तो पराठे हैं तीन कोन वाले, बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। हर कोई बना भी नहीं पाता और कोई कुछ लोग बना भी लेते हैं, तो अगर नहीं बना पाते हैं जो आप उसको देखकर बना सकते हैं। तो देखिए पराठे जो जो अंदर वाले जो मैंने पट लगाए थे तो वो सॉफ्ट हैं, ऊपर जो पट लगे हैं दोनों साइडों में तो बहुत ही मतलब करारे करारे से पराठे बने थे। तो पराठे बहुत ही ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं देखने में। लेकिन आपको कैसे पराठे लग रहे हैं, कैसी सब्ज़ी लगी हमारी, तो आप प्लीज़ प्लीज़ कमेंट करके बताना ज़रूर, क्योंकि आप नहीं बताओगे तो हमें पता कैसे चलेगा कि तो पराठा और सब्ज़ी आपको कैसी लगी है, तो आप प्लीज़ बता बता कमेंट करोगे तभी तो पता चलेगा हमें। आप अपने घर पर कैसे बनाते हैं मटर आलू की सब्ज़ी, ग्रेवी वाली या सादा? अगर आप ग्रेवी वाली सब्ज़ी खाओगे तो सादा सब्ज़ी ना खाना आप भूल ही जाओगे। तो इस तरीके से आप अपने घर पर सब्ज़ी बनाइए और इसे खाइए और कमेंट करके ज़रूर हमें बताइए।
तो कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट कर देना, और ना पसंद आए तो आप डिसलाइक भी कर सकते हो। तो मेरे चैनल पर अगर नए हो, अभी आपने चैनल हमारा नया देखा हमारा वीडियो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि हमारी सारे आने वाली न्यू वीडियो आप तक पहुंच जाए। तो चलते हैं और मिलते हैं अगली न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।